Hello students, today we will start our next topic. So students, सबसे पहले इसमें हम एक्टिविटी फोर करते हैं। एक्टिविटी फोर में क्या बताया गया है? Place a chair in the school ground on a sunny day. आपने क्या करना है, स्कूल के ग्राउंड में एक चेयर को रखना है, ठीक है, सनी डे में। What do you observe from the shadow of the chair? आप क्या ऑब्जर्व करोगे वहाँ पे जो आपने चेयर रखी है कि चेयर की जो शेडो है वो कैसे बन पा रही है? क्या आप चेयर की शेडो को पहचान पाओगे कि भाई ये, ये जो शेडो बन रही है, जो परछाई बन रही है वो चेयर की बन रही है? Does the shadow give an accurate picture of the shape of the chair? क्या जो शेडो बन रही है वो एक एक्यूरेट पिक्चर शो हो रही है? जो चेयर की जो शेप है वो वैसी ही नजर आ रही है, जो चेयर की जो शेडो बन रही है वो खुले ग्राउंड में वो आपको चेयर की शेप नजर आ रही है या नहीं आ रही है, वो आपको देखना है। तो if the chair is turn around a little, अगर आप हल्की सी चेयर को क्या करते हो, हिलाते हो, थोड़ा टेढ़ा करते हो, तो how does the shape of the shadow change? तो कैसे जो चेयर की जो शेप बनी थी वो कैसे चेंज होगी, ठीक है, चेंज होगी या फिर नहीं होगी। तो टेक अ थिन नोटबुक, आपने फिर एक पतली सी नोटबुक लेनी है जो आपकी स्कूल की नोटबुक होती है, ठीक है, क्लास में जो नोटबुक होती है आपकी रफ नोटबुक ले लो या, and look at its shadow, उसकी शेडो को देखो वो कैसी नजर आएगी। Then take a rectangular box, फिर आपने क्या लेना है, एक रेक्टेंगुलर बॉक्स लेना है, and look at its shadow, उसकी शेडो को देखना है। Do the two shadow seem to have a similar shape, क्या एक नोटबुक की शेडो और रेक्टेंगुलर बॉक्स की शेडो क्या सिमिलर होंगी, वो आपको ऑब्जर्व करना है, ठीक है। तो take flower of other object, फिर आपने क्या करना है, कुछ फ्लावर्स लेने हैं, <clears throat> ठीक है, या फिर कुछ और ऑब्जेक्ट्स लेने हैं ऑफ डिफरेंट कलर्स के, and look at their shadows, उनके शेडोज को देखना है। अ रेड रोज, आपने एक रेड रोज लेना है एंड येलो रोज लेना है फॉर इंस्टेंस, ठीक है। Do the shadow look different in colour, जो आपने रेड रोज लिया था, येलो रोज लिया था, क्या इनकी जो शेडो बनेगी वो डिफरेंट कलर की बनेगी? नहीं, जो शेडो बनती है वो हमेशा ब्लैक कलर की ही बनती है, ठीक है। When the colours of the object are different, भले ही इनके ऑब्जेक्ट के कलर डिफरेंट हो, लेकिन जो आपकी शेडो बनेगी वो ब्लैक कलर की ही बनती है, ठीक है। टेक अ लॉन्ग बॉक्स, फिर आपने एक लॉन्ग बॉक्स लेना है and look at its shadow on the ground, फिर उसकी <clears throat> शेडो को देखना कि ग्राउंड पे लॉन्ग बॉक्स की शेडो कैसी बन रही है। When you move the box around, जैसे ही आप बॉक्स को मूव करवाते हो, you may see that the size of the shadow change, आपकी शेडो की साइज क्या होती है, चेंज होती है। भाई ऑब्वियसली चेंज होगी, अगर हम बॉक्स को मूव करवाते हैं तो शेप भी चेंज होगी। तो when is the shadow of the box the shortest, <clears throat> जो बॉक्स की जो शेडो है वो शॉर्टेस्ट कब होगी? When the long side of the box is pointed towards the sun. क्या जो लॉन्ग साइड है बॉक्स का वो सन की तरफ करेंगे तब छोटी होगी, या फिर when the short side is pointed toward the sun, या जो शॉर्ट साइड है वो बॉक्स की वो सन की तरफ करेंगे तब बॉक्स की शैडो छोटी होगी या बड़ी होगी, वो आपको ऑब्जर्व करना है, ठीक है। सन की प्रेजेंस में आपने एक लॉन्ग बॉक्स लेना है, ठीक है, <clears throat> और उसको थोड़ा उसकी शेप को चेंज करके आपने ऑब्जर्व करना है कि कब वो जो शेडो बनेगी वो लॉन्ग बनेगी या कब वो शॉर्ट बनेगी। Let us use this long box, ठीक है। अब उस लॉन्ग बॉक्स का यूज करना है to prepare a simple camera. एक सिंपल कैमरा बनाने के लिए, एक पिन होल कैमरा बनाने के लिए उस लॉन्ग बॉक्स का आपने यूज करना है। तो स्टूडेंट्स हमारा नेक्स्ट चैप्टर है इलेवन, नेक्स्ट टॉपिक है हमारा 11.3 ए पिन होल कैमरा। अब हमने वो लॉन्ग बॉक्स जो लिया था उससे हम क्या बनाएँगे, एक पिन होल कैमरा बनाएँगे। Surely we need a lot of complicated stuff to make a camera, ठीक है। हमें मतलब, अ, बहुत ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड लगेगा वो कैमरा बनाने के लिए, ऐसा कुछ भी नहीं है, ठीक है। Not really, हमें मतलब ज्यादा, ज्यादा मुश्किल नहीं है पिन होल कैमरा बनाना, ठीक है। तो if we just wish to make a simple pin hole camera, अगर आप बनाना चाहोगे तो बहुत वो आसानी से बन जाएगा पिन होल कैमरा। आओ एक्टिविटी 5 के थ्रू देखते हैं कि भाई पिन होल जो कैमरा है उसकी फॉर्मेशन कैसे होती है, उसको हम कैसे बनाते हैं। Take two boxes so that one can slide into another with no gap in between them. आपने दो बॉक्स लेने हैं, बड़े बड़े दो बॉक्स लेने हैं, ठीक है। <clears throat> और एक बॉक्स को उसको स्लाइडली उसके अंदर क्या करना है, उसको फंसाना है, ठीक है। Take two boxes so that one can, जो दूसरा जो बॉक्स है वो स्लाइडली क्या हो जाए, उसके अंदर जाके फिट हो जाए, ठीक है, बिना किसी गैप के। और cut open one side of each box, ठीक है, उसका, अ, जो बाहर वाला जो पार्ट है वो कट करना है। Cut open one side of each box on the opposite face of the larger box, ठीक है। ये एक बॉक्स था हमारा, ये दूसरा बॉक्स था हमारा, ठीक है। ये वाला जो साइज है वो बॉक्स का हमने क्या करना है, कट करना है। तो इस वाले साइज को कट करना है, ठीक है। और कट करने के बाद यहाँ पे लास्ट पे एक हल्का सा क्या करना है, छेद करना है, ठीक है। फिर दूसरे वाले बॉक्स के साइज को कट करना है यहाँ से, और इसमें क्या करना है, एक रेक्टेंगुलर शेप में क्या करना है, उसको काटना है, ठीक है, एक स्क्वायर के शेप में, ठीक है। तो उसके बाद है, अ, cut open one side of each box और on the opposite face of the larger box make a small hole in the middle, ठीक है, एक स्मॉल होल करना है मिडल में, ठीक है, जो कि इसमें 11.5 के ए में दिखा रखा है। तो in the smaller box cut out from the middle a square, ए, फिर दूसरे वाले बॉक्स में जो स्मॉलर बॉक्स था इसमें क्या करना है, एक स्क्वायर की फॉर्म में क्या करना है, एक कट करना है, ठीक है, square with a side of about 5 to 6 centimetre का करना है। तो cover this open square in the box with tracing paper. जो हमने ये स्क्वायर की फॉर्म में हमने जो ये कट किया था इसको किससे कवर करना है, एक ट्रेसिंग पेपर से कवर करना है, ठीक है। ट्रेसिंग पेपर, अ, या फिर आप, उम, ये जो आपका कार्बन पेपर आता है, आप उससे भी कवर कर सकते हो, ठीक है। Cover this open square in the box with tracing paper, ठीक है। ट्रांसलूसेंट स्क्रीन हो जाएगी फिर उसको कवर करने से। ट्रांसलूसेंट स्क्रीन में क्या होता है, जो कोई भी लाइट है ना वो मतलब पास आसानी से नहीं हो सकती है, ठीक है, तो धुंधली धुंधली नजर आएगी, जैसे कि फिगर 11.5 बी में बता रखा है। तो slide the smaller box inside the larger one with the hole और in such a way that the slide with the tracing paper in is inside figure 11.5 C और your pin hole camera is ready for use. फिर आप इसको इसके, इसको इसके अंदर आप फिट कर सकते हो, छोटे बॉक्स को बड़े बॉक्स के अंदर फिट करने के बाद जो आपका पिन होल कैमरा है वो आपका रेडी हो जाएगा, उसको यूज करने के लिए आप रेडी हो, ठीक है। तो holding the pin hole camera look through the open face of the smaller box, ठीक है। Holding the pin hole camera look through the open face of the smaller box और you should use a piece of black cloth to cover your head and the pin hole camera, ठीक है। आप किसी भी ऑब्जेक्ट को देखने के लिए पिन होल कैमरा में आप, अ, हल्का सा एक ब्लैक क्लोथ लेके अपने आप को कवर अप कर सकते हो, ठीक है। You should use a piece of black cloth to cover your head, अपने हेड को कवर करने के लिए, and the pin hole camera. Now try to look at some distant object like a tree. फिर आप ट्राई करो, ठीक है, कौन कौन से ऑब्जेक्ट देखने के लिए, ट्री को या फिर बिल्डिंग को देखने के लिए through the pin hole camera. Pin hole camera की हेल्प से आप ट्री को या फिर बिल्डिंग को आप देख सकते हो। और make sure that the objects you wish to, uh, look at through your pin hole camera are in bright sunshine. लेकिन आप जो भी ऑब्जेक्ट आप पिन होल कैमरा की हेल्प से देख रहे हो, उम्मीद रखते हैं कि भाई आप, अ, सनशाइन वाले ऑब्जेक्ट को ही देखें, मतलब जिसपे सन की लाइट फॉल हो रही है आप उसी ऑब्जेक्ट को देखो, ठीक है। तो move the smaller box forward और backward till you get a picture on the tracing paper pasted at the other end. Are these pin hole images different from their shadows? बिल्कुल अलग मिलेंगी। तो are these pin hole images different from their shadows? और look through your pin hole camera at the vehicles, आप व्हीकल्स को देख सकते हो, and people moving on the road in bright sunlight. जो भी ब्राइट सनलाइट में जो पीपल है वो रोड पे मूव कर रहे हैं या फिर व्हीकल्स मूव कर रहे हैं, आप उनको इजिली आप देखो और फिर ऑब्जर्व करो उनको, ओके।